भविष्य के सभी अध्यापक साथियों का सरकारी अध्यापक चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, english pedagogy को भी हम कंप्लीट कर रहे थे और इसमें देखा होगा आपने, हम तीन लेक्चर्स पहले ही डिस्कस कर चुके थे, जिसमें हम learning and acquisitions, principles of language teachings, maxims of language teachings, तो इस तरह के कई सारे टॉपिक्स को कवर कर चुके थे। तो english pedagogy से थोड़ा सा एक टॉपिक है लर्निंग डिसेबिलिटी, सबसे ज़्यादा पॉपुलर टॉपिक है और एक क्वेश्चन आपका ज़रूर एग्जाम में यहाँ से पूछा जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम वही डिस्कस करेंगे, लर्निंग डिसेबिलिटीज़ को डिस्कस करेंगे, कौन सी डिसेबिलिटी किस वजह से होती है उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सरकारी अध्यापक चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है, इसके बराबर में जो बेल आइकॉन है उसको ऑल नोटिफिकेशन पर डाल देना है, ठीक है, उसको ऑल पर डाल देना है। इसके अलावा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको बाल विकास का लगभग पूरा कंप्लीट कोर्स हमने कवर करवा करवा रखा है, उसकी प्लेलिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस तरह के आपके EVS और पेपर टू के लिए आपकी NCERT की History, NCERT की Geography Class 6 की भी हमने कवर करवा रखी है, तो वो भी नीचे आप वीडियोस जरूर देखिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पर यहाँ से जो लर्निंग डिसेबिलिटीज़ हैं, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछा जाता है, यहाँ से कोई भी क्वेश्चन थोड़ा सा घुमाकर नहीं देगा, सीधा आपको डिसलेक्सिया ही पूछ लेगा जो डिसलेक्सिया है वो किससे रिलेटेड है। तो इसी तरह की कुछ लर्निंग डिसेबिलिटी है, उनको डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो है डिसलेक्सिया। सबसे ज़्यादा डिसलेक्सिया के ही प्रश्न पूछे जाते हैं, तो एकदम ईजी लैंग्वेज में मैंने आपके लिए रखा है, तो आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आ जाएगा। It is a learning disability in reading, ठीक है। ये जो डिसेबिलिटी है वो रीडिंग से रिलेटेड है। इसमें क्या है, बच्चा पढ़ नहीं पाता है किसी भी चीज़ को। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर ए लिखा है, बी लिखा है, तो जो बच्चा इस डिसेबिलिटी से ग्रसित नहीं है तो वो तो पढ़ लेगा, लेकिन ए बी सी डी बिल्कुल उसमें घूम जाएगा। जिस बच्चे को ये डिसेबिलिटी है वो ठीक से पढ़ भी नहीं पाएगा, ठीक है। और ये जो basic reading problems happens when a child face difficulty in understanding the relationship between sound, letters and words. अच्छा, ये जो प्रॉब्लम है कब अकर होती है? तब एक बच्चा साउंड, लेटर और वर्ड्स के बीच में जो रिलेशन है उसको समझ नहीं पाता है, ठीक है। ये जो डिसलेक्सिया है, ये जो डिसेबिलिटी है, कब हैपन्स होती है? जब बच्चा साउंड्स, लेटर्स और वर्ड्स के जो बीच में रिलेशनशिप है उनको कुछ समझ नहीं पाएगा। इसके अलावा डिसलेक्सिया से आपको ये याद रखना है कि डिसलेक्सिया एक इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी है, ठीक है। जो भी डिसेबिलिटीज़ हैं उनमें मैं आपको बताता जाऊंगा कौन सी इंटेलेक्चुअल है, कौन सी फिजिकल है। तो ये जो डिसेबिलिटी है वो इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी है, याद रखेंगे आप, ठीक है। तो दोस्तों ये हो गया हमारा पहले, सबसे पहले डिसलेक्सिया। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, डिसकैलकुलिया। डिसकैलकुलिया भी एक डिसेबिलिटी है, एक विकार है, और ये जो है रिलेटेड है दोस्तों मैथ्स से। जैसे इसकी ट्रिक ये होती है कि कैलकुलिया यानी कि कैलकुलेशन, कैलकुलेशन किस में करते हैं हम? मैथ्स में। तो इस तरह से बच्चे बड़ी आसानी से याद कर लेते हैं। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो डिसेबिलिटी है ये तो मैथ्स की डिसेबिलिटी है, बच्चा इसमें मैथ्स के जो कैलकुलेशंस हैं उनको नहीं कर पाता है। लेकिन ये डिपेंड करती है बच्चे की स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस पर। बच्चे की स्ट्रेंथ्स क्या है, उसकी वीकनेस क्या है, उस पर डिपेंड करती है और तभी बच्चा इससे ग्रसित होता है। याद रखेंगे डिस्कैलकुलिया रिलेटेड है, मैथ्स की डिसेबिलिटी है, जिसमें बच्चा जो नॉर्मल प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे one plus five is equal to six तो बच्चा पढ़ लेगा, नॉर्मल बच्चा है। लेकिन किसी बच्चे को डिस्कैलकुलिया है तो उसके सामने जो सारे नंबर्स हैं वो घूम जाएंगे, वो समझ ही नहीं पाएगा वन प्लस फाइव क्या, तो वो बिल्कुल कुछ भी नहीं समझ पाएगा। इसको बोलते हैं दोस्तों डिस्कैलकुलिया। आगे बढ़ते हैं डिसग्राफिया के बारे में, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट है। डिसग्राफिया है वो डिसेबिलिटी है रिलेटेड टू राइटिंग। इसमें बच्चा क्या है, राइटिंग यानी कि लिख नहीं पाता है। ये फिजिकल डिसेबिलिटी है, ये भी आप याद रखेंगे, जैसे हाथ से लिख रहा है तो फिजिकल डिसेबिलिटी है, जिसमें बच्चा वर्ड्स को फॉर्म नहीं कर पाएगा, जो भी वर्ड्स हैं जो भी लेटर्स हैं उनको नहीं लिख पाएगा। जैसे आप ये देख सकते हैं, ये जो बच्चा है, ये जो जिसकी, जिसने ये लिखा है, तो ये बच्चा ग्रसित है डिसग्राफिया से, ठीक है। और देख, देख सकते हैं आप ऐसे इसी तरह के बच्चा वर्ड्स और लेटर्स बनाता है, वो कुछ भी ठीक से नहीं लिख पाता है। इसको आप ऐसे याद करते हैं बच्चे के डिसग्राफिया, ग्राफिया यानी कि ग्राफ, और ग्राफ पर क्या है, आप लिखते हो, ग्राफ पर आप चीजें बनाते हो, तो इस तरह से ग्राफिया रिलेटेड है राइटिंग से, तो इस तरह से ये आपको याद हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों डिस्प्रेक्सिया की तरफ। डिस्प्रेक्सिया जो है डिसऑर्डर है जो कि प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है मूवमेंट में और कोऑर्डिनेशन में, बेसिकली कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन से भी रिलेटेड ये होता है। ज़्यादातर इसमें क्या है, ये एक मेंटल प्रॉब्लम है, ठीक है, याद रखेंगे डिस्प्रेक्सिया क्या है, एक मेंटल प्रॉब्लम है। आप देख सकते हैं बच्चा सिर पकड़ कर बैठा है, इस बच्चे को प्रॉब्लम आती है, ये बच्चा कोऑर्डिनेट नहीं कर पाएगा, ये बच्चा लैंग्वेज को स्पीच नहीं कर पाएगा, लैंग्वेज को नहीं समझ पाएगा, किसी भी तरह का कोई भी मूवमेंट नहीं कर पाएगा। तो जो डिस्प्रेक्सिया है वो रिलेटेड है मेंटल डिसऑर्डर से, ठीक है, याद रखेंगे dysppraxia is related to mental disorder, जिसमें बच्चा कोऑर्डिनेशन नहीं कर पाता है, लैंग्वेज को नहीं समझ पाता है और ना ही स्पीच यानी कि बोल पाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, एक है अफेजिया, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आप याद रखेंगे। ये जो डिसेबिलिटी है वो रिलेटेड है कम्युनिकेशन से। इसमें क्या है, बच्चा कम्युनिके कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा, दूसरे बच्चे से कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा। जैसे देखिए ये बच्चा है, कम्युनिकेट कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहा है, कुछ बोल रहा है, लेकिन ये जो बच्चा है जिसको अफेजिया से ग्रसित है वो समझ ही नहीं पाएगा कि आगे सामने वाला क्या बोल रहा है, वो कनेक्ट ही नहीं कर पाएगा, कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा। तो कम्युनिकेट वाली जो एबिलिटी है वो इस बच्चे के अंदर नहीं होती है, याद रखेंगे। इट कैन अकर सडनली. अच्छा, ये जो चीज़ अफेजिया है ये होती कब है, जब बच्चा सडनली उसको स्ट्रोक हो जाए या फिर हेड इंजरी हो जाए या फिर चोट लग जाए, दिमाग में को, कोई भी इंजरी हो जाए या फिर ट्यूमर या फिर कोई भी डिसीज जो ब्रेन से रिलेटेड हो, तब बच्चा इससे ग्रसित होता है, ठीक है। Aphasia affects a person's ability to express and understand writing written and spoken language. इसमें क्या है, बच्चा ना तो लिख पाता है ना ही कुछ बोल पाता है, क्योंकि वो सामने वाले को समझ ही नहीं पा रहा है, कम्युनिकेट ही नहीं कर पा रहा है। तो जिस आ, डिसेबिलिटी में बच्चा कम्युनिकेट नहीं कर पाता है, उसको क्या बोलते हैं? अफेजिया, याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये आपकी CTET में इस बार भी पूछा गया था ए डी एच डी। तो ये जो अटेंशन डेफिशिएंसी हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर है, इसमें बच्चा क्या है, अटेंशन नहीं कर पाता किसी भी चीज पर, फोकस नहीं कर पाता। A disorder that is includes difficulty staying focused and paying attention, controlling behaviour and hyper activity. इसमें क्या है, देखिए अगर आपको इसकी, अ, फुल फॉर्म भी पता है ना कि अटेंशन डेफिशिएंसी, तो आपको पता लग जाएगा कि अटेंशन से रिलेटेड है, जिसमें बच्चा, अ, क्लास में अटेंशन नहीं कर पाता है, अ, जो भी टीचर पढ़ा रहा है उसको समझ नहीं पाता है, किसी भी चीज़ को कंट्रोल नहीं कर पाता है, अपने बिहेवियर को भी कंट्रोल नहीं कर पाता है। ठीक है, तो ए डी एच डी सबसे पहले तो आपकी इसको, अ, फुल फॉर्म याद करनी है आपको, अटेंशन डेफिशिएंसी हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर। ठीक है, इसमें क्या है, बच्चा, अ, अटेंशन पे नहीं करता है, अपने बिहेवियर को कंट्रोल नहीं करता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, एक है इंपॉर्टेंट है ऑटिज्म। ऑटिज्म क्या है, तो इसमें जो बच्चा है children with autism may have difficulty in communicating reading books. अच्छा, ये भी कम्युनिकेशन से रिलेटेड है, बच्चा इसमें कम्युनिकेट नहीं कर पाएगा, जो आपकी बॉडी लैंग्वेज है किसी दूसरे की वो नहीं समझ पाएगा, किसी से बातें नहीं करेगा, बेसिक स्किल्स को भी नहीं सीख पाएगा, नए नए अपने दोस्त नहीं बनाएगा और किसी से आई कांटेक्ट भी नहीं करेगा। तो आप कह सकते हैं जो ऑटिज्म डिसऑर्डर है, ये डिसऑर्डर, डिसऑर्डर रिलेटेड है कि बच्चा इसमें क्या करता है, खुद से ही मतलब अपने आप चुपचाप सा बैठा रहेगा, ना किसी से आंखें मिलाएगा, ना किसी से बात करेगा, ना ही अपने दोस्त बनाएगा, ना किसी से कम्युनिकेट करेगा। तो ये डिसऑर्डर है दोस्तों ऑटिज्म, तो ये भी आप याद रखेंगे। तो दोस्तों कुछ कम शब्दों में और कम समय में मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट LEARNING DISABILITIES को कवर कर दिया है। उम्मीद करता हूं कि यहां से बाहर प्रश्न नहीं जाएगा और ये भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।